एचडीएफसी बैंक चौथी तिमाही में 40 प्रतिशत बढ़ा मुनाफा, 1950 प्रतिशत के बम्पर डिविडेंड का ऐलान। सारा कुछ जानकारी दूँगा, किंतु आपसे एक विनम्र प्रार्थना है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए please. HDFC bank quarter four result. देश के सबसे बड़े प्राइवेट बैंक ने चौथी तिमाही का रिजल्ट जारी किया है। मुनाफे में 40 फीसदी की मजबूती दर्ज की गई। निवेशकों को 1950 फीसदी के डिविडेंड का तोहफा मिला है। HDFC bank quarter four result. देश के सबसे बड़े प्राइवेट बैंक एचडीएफसी बैंक ने चौथी तिमाही का रिजल्ट जारी किया है। कंसोलिडेटेड आधार पर नेट प्रॉफिट 40 प्रतिशत उछाल के साथ एक सौ छिहत्तर पॉइंट दो बिलियन रुपये रहा। स्टैंडअलोन आधार पर बैंक का नेट प्रॉफिट सोलह हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़ रुपये रहा। कंपनी ने शेयर होल्डर के लिए उन्नीस सौ पचास फीसदी के बम्पर डिविडेंड का ऐलान किया है। यह शेयर इस हफ्ते पंद्रह सौ इकतीस रुपये के स्तर पर बंद हुआ है। बीएसई की वेबसाइट पर उपलब्ध जानकारी के मुताबिक स्टैंडअलोन आधार पर एचडीएफसी बैंक का नेट प्रॉफिट सैंतीस पॉइंट एक प्रतिशत उछाल के साथ सोलह हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़ रुपये रहा। एक साल पहले यह बारह हज़ार सैंतालीस करोड़ रुपये और दिसंबर तिमाही में सोलह हज़ार तीन सौ बहत्तर करोड़ रुपये था। पीबीटी यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स पंद्रह हज़ार सात सौ बासठ करोड़ रुपये रहा, जो कि एक साल पहले पंद्रह हज़ार नौ सौ पैंतीस करोड़ रुपये और दिसंबर तिमाही में उन्नीस हज़ार चार सौ तीस करोड़ रुपये था। इंटरेस्ट मार्जिन 3.44 प्रतिशत रहा। क्वार्टर फोर में एचडीएफसी बैंक की नेट इंटरेस्ट इनकम स्टैंडअलोन आधार पर 24.5 प्रतिशत उछाल के साथ उनतीस हज़ार छिहत्तर करोड़ रुपये रही, जो कि एक साल पहले दो सौ तैंतीस पॉइंट फाइव बिलियन रुपये थी। दिसंबर तिमाही में यह अट्ठाईस हज़ार चार सौ इकहत्तर करोड़ रुपये थी। Net interest margin total asset का 3.44 प्रतिशत रहा और इंटरेस्ट अर्निंग एसेट का 3.63 प्रतिशत रहा। बैंक की एसेट क्वालिटी कैसी है? एसेट क्वालिटी के बात करें तो ग्रॉस एनपीए ग्रॉस एडवांस का 1.24 प्रतिशत रहा, जो कि दिसंबर तिमाही में 1.26 प्रतिशत और एक साल पहले 1.12 प्रतिशत था। नेट एनपीए की बात करें तो यह नेट एडवांस का 0.33 प्रतिशत रहा, जो एक साल पहले 0.27 प्रतिशत और दिसंबर तिमाही में 0.31 प्रतिशत था। रिटर्न ऑन एसेट यानी R O A zero point four nine प्रतिशत रहा, जो दिसंबर तिमाही में समान था। एक साल पहले यह 0.53 प्रतिशत था। एचडीएफसी का फेस वैल्यू है एक रुपया और कंपनी ने अपने फेस वैल्यू एक रुपया का 1950 प्रतिशत यानी साढ़े उन्नीस रुपया प्रति शेयर फाइनल डिविडेंड की घोषणा किया है। चूँकि फाइनल डिविडेंड है इसलिए एक्स डेट आने में एक से डेढ़ महीने तक लग जाता है। जब भी एक्स डेट आएगा तो हम चैनल पे अपडेट कर देंगे। आप चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए प्लीज़।
नेक्स्ट कंपनी का नाम है Nidhi granite. Current market price है दो सौ नौ रुपया। कंपनी ने एक अनुपात एक बोनस की घोषणा किया है, जिसका रिकॉर्ड डेट दो मई है और इस बोनस की न्यूज़ की वजह से स्टॉक में डेली अपर सर्किट लगता हुआ दिखेगा दो मई तक। तो कभी मिल जाएगा ट्रेडिंग करने का मौका तो ज़रूर कर सकते हैं।